हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल nainschool पर हार्दिक स्वागत है। आज के अपने इस वीडियो में हम AFT के एक बहुत ही शानदार फैसले के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। ये फैसला उन सभी पेंशनर्स के लिए इम्पोर्टेंट है जो फैमिली पेंशन ड्रॉ कर रहे हैं ऑर्डिनरी रेट से, लेकिन उनकी बनती है स्पेशल फैमिली पेंशन। देखिए, लड़ना पड़ता है अपने केस के लिए, आपको जाना पड़ता है कोर्ट, काफ़ी समय लगता है, लेकिन फाइनली न्याय ज़रूर मिलता है। तो आज ऐसी घटना मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं जहां साल 2000 में उनके पति की मौत हो जाती है, लेकिन उनको स्पेशल फैमिली पेंशन ना देके ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन दी जाती है। तो आखिर ऐसा क्या हुआ कि कोर्ट ने माना कि देखिए ये जो केस है Aggravated बाय मिलिट्री सर्विस है, तो जिस आधार पर उनको स्पेशल फैमिली पेंशन शुरू की गई। और देखिए पिछले 8 साल का, देखिए अभी जो रूल्स हैं वो ये है कि जैसे ही जिस दिन आप केस करते हो उससे 3 साल पहले तक का ही आपको एरियर मिल सकता है, तो उनको 8 साल का एरियर भी मिलेगा, यानी 2018 में उन्होंने केस किया था तो 2015 से लेकर 2023 तक का एरियर भी मिलेगा। स्पेशल फैमिली पेंशन यानी उनकी जो पेंशन है वो लगभग डबल हो जाएगी। और ऐसी घटनाएं बहुत से पेंशनर्स के साथ हो रखी है, वो झेल रहे हैं, लेकिन उनके पास जागरूकता नहीं है, उनके पास ऐसी जानकारी नहीं है कि क्या करने से जो उनका केस है वो मजबूत होगा और उनको जो ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन मिल रही है वो स्पेशल फैमिली पेंशन मिलेगी। तो आज के अपने इस वीडियो में हम उस कोर्ट केस के बारे में डिस्कस करेंगे, आपको जजमेंट कॉपी भी दिखाऊंगा और न्यूज़ में भी आया है वो भी जो न्यूज़ है आपके साथ शेयर करूंगा। सर ये शुरुआत करते हैं अपने आज के वीडियो की। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। देखिए द ट्रिब्यून की ये खबर है और 8 अक्टूबर 2023 को ये छपी है। Causes leading to death due to cancer can be considered to be aggravated by military service rules AFT। यानी अगर डेथ जो है वो कैंसर की वजह से हुई है, जिसको एग्रेवेटेड या एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस नहीं माना जाता है, ऐसी कंडीशन में देखिए यहाँ पर ये निर्णय दिया गया है कि अगर उसकी वजह से डेथ होती है कैंसर की वजह से, तो इस केस को एग्रेवेटेड माना जाएगा। आखिर क्या है वो पूरी बात जानेंगे अपने इस वीडियो में। देखिए, granted special family pension to a widow over 23 years after her husband death. The Armed Forces Tribunal has ruled that causes leading to death due to cancer can be considered to be aggravated by military service. यहाँ पर देखिए ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। उसके बाद में मैं आपको देखिए जजमेंट की कॉपी भी दिखाने वाला हूं।
देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये केस है AFT लखनऊ का और ये ट्रांसफर्ड एप्लीकेशन है AFT दिल्ली से AFT लखनऊ में, और ये 4 अक्टूबर 2023 का जजमेंट है। जजमेंट देने वाले जो जज थे, जो कोरम थी, वो थी honourable mister justice Anil Kumar, judicial member, and honourable major general Sanjay Singh, administrative members. यहाँ पर जो एप्लीकेंट्स की तरफ से थे वो थे श्री राहुल पाल एडवोकेट, और वर्सेस जो रेस्पोंडेंट्स थे union of India, chief of army staff, senior record office signals, जिला सैनिक कल्याण एवं पुनर्वास अधिकारी फिरोजाबाद और pcda द्रौपदी घाट इलाहाबाद। तो यहाँ पर देखिए जो उन्होंने कुछ केस किया, उस केस में उन्होंने बोला कि देखिए जो हमारे हस्बैंड के डॉक्यूमेंट्स थे, मेडिकल डॉक्यूमेंट्स, एनरोलमेंट से लेके जब तक डेथ हुई वो सारे हमें प्रोवाइड कराए जाएं। उन्होंने अपने specialfamilypension की डिमांड रखी, एक्स ग्रेशिया लमसम अमाउंट की बात रखी और डेट, डेट ऑफ डेथ से लेके जो भी उनका एरियर बनता है उस पर 18% यहाँ पर उन्होंने इंटरेस्ट की बात की थी। देखिए अगर हम थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री जानें इस केस के बारे में, तो ये केस जो है indianarmy में भर्ती होते हैं जो एप्लीकेंट हैं उनके हस्बैंड 17/12/1983 को while serving with Indian military training team IMTRAT Bhutan, husband of the applicant died 11 फरवरी 2000 में उनकी मृत्यु हो जाती है during bonafide military duty and cause of death was reported to be malignant astrocytoma which was the which was considered as aggravated by service being husband of the applicant was stationed in high altitude area. तो यहाँ पर एक बताया गया जिसको कंसीडर माना गया Aggravated by service क्योंकि वो हाई एल्टीट्यूड एरिया में पोस्टिंग थे। The applicant was sanctioned ordinary family pension from 5/12/2000 instead of specialfamilypension. Applicant देखिए पीडीए जाते हैं जुलाई 2004 में और बताते हैं कि भैया हमें specialfamilypension मिलनी चाहिए, बट उनको बोलते हैं कि भैया आपको कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, no revision is required, vide letter dated 30/9/2004। 2011, 2004, 14 में वो जाते हैं जिला सैनिक बोर्ड और जिला सैनिक बो-, अ, कल्याण एवं पुनर्वास अधिकारी फिरोजाबाद के पास। वहाँ पर भी देखिए उनको कोई भी यहाँ पर रेस्पॉन्स नहीं मिलता है। और उसके बाद इन्होंने अपील किया, फर्स्ट अपील किया, सेकंड अपील किया, उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। इन सब चीज़ों को देखते हुए ये जाते हैं फिर कोर्ट में। कोर्ट में इनकी पूरी बातें जो है रखी जाती हैं कि भैया ऐसे ऐसे कहानी थी, उनके जो मेडिकल रिकॉर्ड्स हैं वो भी रखे गए, रेस्पोंडेंट्स एप्लीकेंट्स दोनों ने अपनी तरफ से पूरी की पूरी बात रखी। तो देखिए यहाँ पर जो बात निकल के सामने आई वो ये थी, the medical reports have not been provided to applicant, however it seems that husband of the applicant died due to cancer in brain, यानी ब्रेन ट्यूमर की वजह से जिसको एस्ट्रोसाइटोमा कहा जाता है उनकी डेथ हो जाती है। The husband of applicant was in active service as the time of his death, however the disease was never found in his medical examination और was never inform to the applicant.
The applicant was erroneously sanctioned ordinary family pension, जबकि उनको मिलनी चाहिए थी स्पेशल फैमिली पेंशन। सारी चीज़ें देखिए उन्होंने यहाँ पर अपने लिखी है कि कब कहाँ क्या अपील की उन्होंने, क्या रिप्लाई किया, सारे डॉक्यूमेंट्स उन्होंने यहाँ पर सबमिट किए हैं। अगर हम देखें जो उन्होंने एमओडी का लेटर 2001 का है वो भी उन्होंने यहाँ पर दिखाया, जिसमें कैटेगरी बी और सी में अगर आपकी डेथ होती है तो आपको स्पेशल फैमिली पेंशन मिलेगी। और यहाँ पर देखिए ये भी बात थी कि देखिए हाई एल्टीट्यूड में पोस्टिंग थे तो उनको मिलना चाहिए। रेस्पोंडेंट की तरफ से क्या जवाब दिया गया कि देखिए वो I M T R A T में भूटान में थे। Final diagnosis as per postmortem report is malignant astrocytoma which was not attributable but as the cause leading to death was cerebral oedema considered as aggravated by military service being the soldier was stationed in high altitude area, यानी एट्रीब्यूटेबल ना माना है उसको एग्रेवेटेड माना गया। Consequent upon death of the applicant on ग्यारह दो दो हज़ार in the attendance of MO letter, जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ऑर्डर हुई उसमें भी सारी चीज़ें पाई गई, क्या चीज़ निकल के आई, क्या ओपिनियन दिया गया एमएच ने। Husband of the applicant was on bonafide military duty, the death was probably because of cerebral hemisphere, the circumstances of death do not suggest any foul play, कहीं किसी गलती नहीं है। The exact cause of death of husband of the petitioner should be established by a postmortem examination. अब पोस्टमार्टम किया था यहाँ पर देखिए मेजर अजय मलिक जी ने, उनका भी देखिए यहाँ पर जो है वो रिकॉर्ड पूरी रखी गई, जहाँ पर उनको बताया गया देखिए जो डेथ हुई वो कैंसर की वजह से हुई, और जो कैंसर था वो किसकी वजह से था, causing a rise in intracranial tension followed by basilar hemorrhage leading to death. यानी यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात निकल के सामने आई वो यही आई, देखिए कैंसर की वजह से उनको हुआ, लेकिन जो मेन रीजन था वो था उनके जो इन्होंने इस ब्रेन हेमिस्फीयर में प्रॉब्लम बताई, यानी वो जो था वो एग्रीवेटेड था, एट्रीब्यूटेबल नहीं था। कॉज ऑफ डेथ जो कैंसर से थी वो यहाँ पर एट्रीब्यूटेबल नहीं थी, बट लेकिन जो इन्होंने सेरेब्रल ओडेमा नाम के यूज किया है which is aggravated by service as individual was stationed in high altitude area which does not have any causal connection with the military service, जिसका मिलिट्री सर्विस से कोई भी कोजल कनेक्शन ना पाया गया, और इस आधार पर उनको ऑर्डिनरी फैमिली पेंशन दी गई। अब देखिए जो कोर्ट ने अपने जजमेंट में पाया, Entitlement Rules, जो भी मिलिट्री के यहाँ पर रूल्स थे सारे यहाँ पर लाए गए, जितनी भी रिपोर्ट्स थी वो सारी यहाँ पर रखी गई। उसके बाद में जो सर्टिफिकेट्स थे वो भी यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि वो मिलिट्री ड्यूटी पे थे, the circumstance of death do not suggest any foul play, सारी चीज़ें जो हैं यहाँ पर जो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, जितने भी ओन डॉक्यूमेंट्स थे वो सारी यहाँ पर पाई गई हैं। अब इंपॉर्टेंट चीज़ है कि कोर्ट ने यहाँ पर अपना जजमेंट क्या दिया। अब हम देख लेते हैं कोर्ट का जजमेंट।
Thus from the aforesaid observation, जो डिस्कशंस हुए, रूल्स हुए, रेगुलेशंस हुए, we are of the view that deceased soldier was on bona fide military duty and cause leading to death is aggravated by service as the soldier was stationed in high altitude area, which is connected by the respondents in their counter affidavit. Hence, the applicant is held entitled for grant of special family pension instead of special family pension. जो देखिए उनकी डिमांड थी ex gratia lump sum amount compensation की, उसको यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया गया। और ये जो ओ ए थी या जिसको हम टी ए बोल सकते हैं, ट्रांसफर्ड एप्लीकेशन हो गई थी ये, वो पार्टली अलाउ कर दी जाती है। और जैसा मैंने आपको बताया कि अभी जो सुप्रीम कोर्ट का आदेश है उस आधार पर जिस दिन से आपने यहाँ पर अपनी ओ ए डाली थी, एप्लीकेशन डाली थी कोर्ट में, उससे तीन साल पहले तक का ही आपको एरियर मिल सकता है। और यहाँ पर देखिए साफ हिदायत दी गई है कि आप उनको ये जो है आठ परसेंट इंटरेस्ट के साथ देना पड़ेगा अगर आप डिले करते हैं। टोटल चार महीने का समय यहाँ पर दिया गया है। और उनको देखिए दो हज़ार से लेकर दो हज़ार तेईस तक कितना लंबा संघर्ष था, लेकिन फाइनल विजय हुई। इससे हमें सीखने को क्या मिलता है? इससे हमें सीखने को ये मिलता है कि देखिए आपका अगर फॉल्ट नहीं है, आपको कम पेंशन मिल रही है, तो आप लड़ते रहिए, आपको न्याय ज़रूर मिलेगा। लेकिन एक यहाँ पर सवाल ज़रूर खड़ा होता है कि देखिए अगर जानबूझ के ऐसी गलतियाँ की जाती रहेंगी तो पेंशनर को, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं कि 2015 से लेकर 2000 तक का जो 15 साल का स्पेशल फैमिली पेंशन था वो एरियर नहीं मिल पाएगा। वो नुकसान किसका है? वो नुकसान उस पेंशनर का है। उसने 2004 से ही अपनी क्वा-, ए, जो कार्यवाही थी वो शुरू कर दी थी, लेकिन न्याय नहीं मिला। सब उनसे तरफ से उनको रेलीगेशन मिलती गई, रिजेक्शन मिलते गए, फिर भी वो, ये देखिए जो पॉइंट है ये एक बहुत वैलिड पॉइंट है कि जानबूझ के अगर ऐसे केस किए जाते रहेंगे तो पेंशनर को न्याय तो मिलेगा, लेकिन वो न्याय क्या पूरा न्याय होगा, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है। तो ये थी आज की जानकारी। अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे। जय हिंद, जय भारत।